Hello friends, welcome to Prabha Classes. Jurisprudence के अंदर हम NATURAL LAW SCHOOL को डिस्कस कर रहे थे, जिसका सेकेंड पार्ट हम आज लेकर आए हैं। अब हम आते हैं नेक्स्ट रोमन पीरियड पे, यानी कि रोमन काल पर। जो रोमन काल था उसमें रोम वासियों ने यूनान वासी यानी कि ग्रीक के निवासी जो लोग थे उनसे पहले ही प्राकृतिक विधि यानी कि नेचुरल लॉ को फॉलो करना शुरू कर दिया था। लेकिन फिर भी उन लोगों के सामने सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम थी वो ये थी कि जो रोमन के जूरिस्ट थे और जो वहाँ के प्रीस्ट थे और लोग थे वो अलग-अलग कास्ट, लैंग्वेजेस एंड ट्रेडिशन को फॉलो करते थे। अब वहाँ पर प्रॉब्लम ये आती थी कि उनके लिए ऐसी कौन सी विधि यानी कि ऐसा कौन सा लॉ बनाना चाहिए। इसलिए रोमन पीरियड में लॉ को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया। First jus civile, second jus gentium and third jus naturale. Jus civile के अंदर वो लॉ या रूल्स आते थे जो वहाँ के सिटीजन्स को फॉलो करने होते थे। सेकंड जस जेंटम में वो रूल्स आते थे या वो लॉ आता था जिसे रोमन वासी और विदेशी दोनों फॉलो करते थे। एंड जस नेचुरल में जो नेचुरल रूल होते थे, प्रकृति के नियम होते थे, जो कि एक तरह से अनरिटन लॉ कहे जाते थे। सिसरो रोम पीरियड के एक महान दार्शनिक फिलोसोफर हुए। उन्होंने कहा कि the conduct which is just and reasonable that is natural law, कि वह आचरण कंडक्ट जो कि जस्ट सही है एंड रीजनेबल और युक्ति युक्त यानी कि उचित है, वही नेचुरल लॉ है, अर्थात उसी को लॉ माना जाना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि it also gives natural law is equal to universal law, कि जो नेचुरल लॉ है, प्राकृतिक विधि है, वो यूनिवर्सल लॉ के समान ही है। यानी कि यूनिवर्सल लॉ एक ऐसा लॉ जो कि सभी संसार के समाज पे, सोसाइटी पर अप्लाई होता है। ऐसे ही नेचुरल लॉ भी हर व्यक्ति, हर समाज और सोसाइटी पर अप्लाई हो। एंशिएंट एजेस में लास्ट आता है हमारा डार्क एज, जिसको अंध युग भी कहा जाता है। इसके जो फॉलोअर्स हुए थे वो सेंट एगोस्टाइन और एम्ब्रोस थे। जो डार्क एजेस थे यानी कि जो अंध युग था, उसके जो फॉलोअर्स थे वो ये मानते थे कि चर्च ही ईश्वर का एक प्रतीक है और चर्च के पादरी जो होते हैं उनके द्वारा जो भी रूल्स या लॉ बनाए जाते हैं वह ईश्वर के द्वारा बनाए हुए लॉ होते हैं और वही क्या होते हैं उसे ही हम नेचुरल लॉ की तरह फॉलो करना चाहिए। इन शॉर्ट, डार्क एजेस यानी कि जो अंध युग था वो अंधविश्वास का युग था और उनका मानना था कि जो चर्च है वही सर्वोपरि है, तो इसलिए इसे अंधयुग कहा जाता है। इसके बाद यहाँ एंशिएंट एज खत्म होने के बाद आता है हमारा मिडिवल पीरियड यानी कि मध्यकालीन युग। इस काल की अगर बात करें तो it is a time of Catholic philosopher और logicians of the middle ages give a new theory of natural law. जो मिडिवल पीरियड है, मध्यकालीन युग है, ये दार्शनिकों का यानी कि फिलोसोफर्स का और लॉजिशियनों का एक एज, एक युग माना जाता है जिसने नेचुरल लॉ की एक अलग थ्योरी दी। तो they too gave its the logical basis. उन्होंने जो अपनी थ्योरी दी वो लॉजिक के बेस पर दी। They departed from the orthodoxy of the early Christian father. उन्होंने जो अंध युग से एक अंधविश्वास चला आ रहा था ऑर्थोडॉक्स, उसको नकारा और अर्ली क्रिश्चियन फादर यानी कि जो क्रिश्चियन जो पादरी होते थे उन, उनके द्वारा जो निर्मित कानून थे जिसको अंधयुग में सर्वोपरि माना जाता था, उस अंधविश्वास से हटते हुए इन्होंने अपनी थ्योरीज रखी। Their views are more logical और सिस्टमैटिक। उनके जो व्यूज थे बहुत ही लॉजिकल और सिस्टमैटिक थे। अगर इस युग की बात करें तो इसके जो मेन ऑथर या फिलोसोफर्स थे वो हुए थॉमस एक्विनास। इनका जो पीरियड है वो 1226 से 1274 तक का माना जाता है। इनका मानना था कि जो अनजस्ट लॉ है, अन्यायपूर्ण विधि है, डिजर्व नो ऑबिडेंस, उसकी पालना करने की कोई आवश्यकता नहीं, यानी कि उसको ऑबे करने की आवश्यकता नहीं है, वो डिजर्व ही नहीं करती। Means that man finds out natural law by applying reason. उनका मानना था कि जो मैन है, मनुष्य है, वो नेचुरल लॉ की खोज करते हैं बाय अप्लाइंग रीजन, अपना विवेक अप्लाई करके, अपने जो उनका रीजनिंग माइंड है उसको अप्लाई करके क्या करते हैं, वो फाउंड करते हैं नेचुरल लॉ को। Saint Thomas Aquinas gave four fold classification of laws. Saint Thomas Aquinas ने अपने लॉ को चार पार्ट में कैटेगराइज किया। The first is law of God, means external law. Law of God यानी कि दैवीय विधि।
ईश्वरीय विधि। Next law of nature which reveals through nature, जो प्रकृति के द्वारा बनाए गए नियम हैं। The third is human law. Human law means man made law. And the fourth is law of divine और लॉ ऑफ स्क्रिप्चर। स्क्रिप्चर यानी कि जो शास्त्र हैं हमारे, उसमें जो रूल्स दिए हुए हैं, कानून दिए हुए हैं, वो आपका कहलाता है डिवाइन लॉ। नेक्स्ट हमारा आता है रेनेसांस पीरियड, पुनर्जागरण काल। It is revival of learning as a scholar re-studying Greek and Roman instead of relying on scriptures. They look at the purpose of human life itself to extract the natural law principle. जो आपका पुनर्जागरण काल था, इसमें लर्नेड स्कॉलर्स हुए और उन्होंने रीस्टडी की किसकी, ग्रीक्स एंड रोमन्स की जो लॉ थे उसकी, instead of relying on scriptures, बल्कि उन्होंने जो शास्त्र हैं उनके ऊपर निर्भर होने की बजाय उन्होंने ग्रीक और रोमन की रीस्टडी की। They looked at the purpose of human life, उन्होंने देखा कि वास्तव में पर्पस जो है ह्यूमन लाइफ का वो क्या है, और उन्होंने क्या किया, जो नेचुरल लॉ है उसका एक एक्सट्रैक्ट, एक निचोड़ निकाला। उन्होंने अपनी लर्निंग और एबिलिटी से खुद के, खुद को रिलीजियस बाउंडेशन से फ्री किया, यानी धार्मिक बंधनों से खुद को मुक्त किया और चर्च की सॉवरेनिटी को समाप्त किया। चर्च की सॉवरेनिटी या प्रभुत्व के समाप्त होने के बाद राज्य जो है एक हाईएस्ट पावर के रूप में आया। रेनेसांस पीरियड में सबसे पहले आते हैं ह्यूगो ग्रोशियस। 1583 से 1645 का इनका टाइम पीरियड माना जाता है। It is known as a father of international law. Hugo Grotius को इंटरनेशनल लॉ का जनक या पिता भी कहा जाता है। Grotius build his legal theory on social contract. Grotius ने अपनी थ्योरी, अपना सिद्धांत दिया जिसे सोशल कॉन्ट्रैक्ट का नाम दिया गया। His view in brief is that political society rests on a social contract. It is the duty of the sovereign to safeguard the citizen because the form was given power only for that purpose. उनका कहना था कि जो राजनीतिक समाज है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू ही एग्जिस्टेंस में आया है और जो सॉवरेन है जिसे सोसाइटी ने अपने सारे राइट्स डिलीवर कर दिए हैं और अपने राइट का सेफ गार्ड यानी कि संरक्षक नियुक्त कर दिया है, तो वहाँ पर ड्यूटी बनती है उस सॉवरेन अथॉरिटी की कि वह उनका संरक्षण करे या उनको प्रोटेक्ट करे।
इसमें नेक्स्ट थॉमस HOBBS, इनका टाइम पीरियड 1558 से 1679 तक माना जाता है। It was a supporter absolute power of the ruler and subject has no right against the sovereign. इनका कहना है कि जो रूलर है, जो शासक है, उसके पास एब्सोल्यूट पावर है और जो सब्जेक्ट है यानी कि प्रजा है उसके पास कोई राइट नहीं है कि वो जो सॉवरेन है उसके अगेंस्ट कोई स्टेप ले या उसके अगेंस्ट कोई एक्ट करे। उन्होंने सेल्फ प्रोटेक्शन को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी और राइट ऑफ सेल्फ प्रोटेक्शन को नेचुरल लॉ का मेन प्रिंसिपल माना। उनका कहना था कि सेल्फ प्रोटेक्शन की वजह से ही जो प्रजा है उसने खुद में से ही किसी एक व्यक्ति को चूज किया और अपने सारे नेचुरल राइट उसे ट्रांसफर कर दिए और उन्होंने ये एग्रीमेंट किया कि हर सिचुएशन में वो उस शासक की, उस सॉवरेन की बनाई गई हर विधि का यानी कि हर लॉ का पालन करेंगे। नेक्स्ट हमारा आता है जॉन LOCK. इनका टाइम पीरियड 1632 से 1704 तक माना जाता है। John Locke too recognise the existence of certain alienable natural rights. जो जॉन LOCK थे उनकी जो थ्योरी थी वो HOBBS की थ्योरी से थोड़ी सी डिफरेंस थी। हालांकि वो भी सोशल कॉन्ट्रैक्ट की जो थ्योरी है उसको फॉलो करते थे, लेकिन वहाँ पर जो है उनकी थ्योरी HOBBS से कुछ डिफरेंस थी। वो क्यों डिफरेंस थी? HOBBS कहते थे कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू जनता अपने सारे नेचुरल राइट एक सॉवरेन अथॉरिटी को ट्रांसफर कर दिए, जबकि LOCK ऐसा नहीं मानते थे। वो मानते थे कि सरकार की जो एग्जिस्टेंस है वो पीपल की मेजोरिटी से है। LOCK ने जो सॉवरेन है यानी कि जो शासक था जिसे पीपल्स ने क्या किया थे, अपने राइट्स ट्रांसफर किए थे, उसको एक सिर्फ ट्रस्टी के रूप में माना, एक न्यासी के रूप में माना। उनका कहना ये भी था कि जो स्टेट है उसका एग्जिस्टेंस तभी तक है जब तक कि वो ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। जॉन LOCK HOBBS की सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी की क्रिटिसिज्म करते हैं, आलोचना करते हैं और कहते हैं कि कुछ राइट ऐसे होते हैं जिन्हें किसी सोशल कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू भी किसी को हम ट्रांसफर नहीं कर सकते। और वो कौन-कौन से राइट्स बताए उन्होंने? वो बताए life, liberty and estate means property. Life जीवन, लिबर्टी स्वाधीनता, एस्टेट संपत्ति। जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति से संबंधित अधिकार से रिलेटेड जो राइट्स हैं वो व्यक्ति में हमेशा बने रहते हैं। मीन्स ये तीनों राइट किसी सोशल कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू भी जो सॉवरेन अथॉरिटी है उसको ट्रांसफ़र नहीं किए जाते। LOCK की जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है, सामाजिक संविदा का जो सिद्धांत है, वो उदारवाद पर बेस्ड है कि वो लिबरलिज्म को फॉलो करता है। नेक्स्ट हमारे आते हैं ROUSSOU. ये कहते हैं people united to preserve their rights of freedom and equality and for this purpose they surrender their rights not to a single individual but to the community as a whole which Rousseau named as general will. कि जो लोग हैं वो यूनाइटेड एकत्र हुए हैं प्रिजर्व करने के लिए अपने राइट्स को। कौन से राइट्स को? Right to freedom and equality, स्वतंत्रता के और समता के अधिकार को प्रिजर्व करने के लिए वो एकत्र होते हैं। And for this purpose they surrender, और अपने इस पर्पस को फुलफिल करने के लिए वो क्या करते हैं? सरेंडर करते हैं अपने राइट्स को, not to a single individual but to the community, ना कि एक सिंगल इंडिविजुअल को, किसी एक व्यक्तिगत पर्सन को, बल्कि एक समुदाय को, जिसे कि ROUSSOU ने जनरल विल का नाम दिया है। ROUSSOU ने कहा है कि जो मनुष्य की इच्छा होती है वो एक पर्टिकुलर विल होती है और दूसरी होती है जनरल विल. पर्टिकुलर विल होती है जो अपनी खुद की इच्छाएँ होती हैं, चाहे वो सही हो या गलत हो। दूसरी जो जनरल विल आती हैं वो विल होती हैं जो सोसाइटी के अकॉर्डिंग होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर जनरल विल की बात करें तो अगर एक कोई पर्सन है और वो चोरी करता है और चोरी करना उसे अगर सही लगता है तो वो उसकी पर्टिकुलर विल है, उसकी व्यक्तिगत इच्छा है कि वो चोरी करे और उसकी नज़र से अगर देखा जाए तो वो सही कर रहा है। लेकिन अगर वहीं पर वो जनरल विल पे अगर फॉलो करे, यानी कि जो सामाजिक इच्छा है, जनरल विल यानी कि सामाजिक इच्छा है, वो सामाजिक इच्छा को ध्यान में रखते हुए अगर एक्ट करता है तो वो ये पाता है कि चोरी करना समाज की गतिविधियों के अगेंस्ट है, यानी कि समाज इस कार्य को एक्सेप्ट नहीं करेगा। मीन्स जब आपकी real will, real will means general will, सामाजिक इच्छा डोमिनेट करती है आपकी एक्चुअल विल को, यानी कि आपकी पर्टिकुलर विल को, व्यक्तिगत इच्छा को, यानी कि जब आप ये सोचने लगते हो कि ये सिर्फ मेरे लिए अगर अच्छा है तो समाज के लिए ये बुरा है, तो वहीं पर आती है जनरल विल. जनरल विल के बारे में जब कोई पर्सन सोचेगा तो वो एक खुद के बारे में नहीं, पूरी एक कम्युनिटी के बारे में सोचेगा और उस कम्युनिटी की इच्छा को ध्यान में रखते हुए उस कम्युनिटी की इच्छा को ही यहाँ पे ROUSSOU ने जनरल विल का नाम दिया है। और जब जनरल विल को ध्यान में रखते हुए सभी लोग अपने राइट्स ऑफ फ्रीडम सरेंडर कर देते हैं तो वहाँ पर ड्यूटी बनती है उन लोगों की कि वो उस जनरल विल का, जनरल विल को फॉलो करें।
Therefore, it is the duty of every individual to obey the general will because in doing so, he directly obey his own will. यानी कि उस जनरल विल में उनकी खुद की भी विल होती है, तभी वो सब एकत्र होकर के अपनी जो राइट्स हैं वो सरेंडर करते हैं। तो यहाँ पे एवरी इंडिविजुअल की ये ड्यूटी बनती है कि उस जनरल विल को, अ, क्योंकि उस जनरल विल के अकॉर्डिंग जब कोई स्टेट प्रोटेक्ट करता है आपके राइट और equality, right to freedom and equality को, तो वहाँ पे आपकी भी ड्यूटी बनती है कि आप भी उसको फॉलो करें। सो, आगे कहते हैं the state and the law made by it both are subject to general will. चाहे वो स्टेट हो यानी कि चाहे वो राज्य हो या फिर, या फिर वो कम्युनिटी हो, दोनों ही अगर उसको फॉलो नहीं करते हैं तो, तो वो उस जनरल विल यानी कि उस लॉ का वायलेशन करते हैं। मीन्स अगर गवर्नमेंट लॉ बनाते समय उस जनरल विल को फॉलो नहीं करेगी, यहाँ पर सिर्फ लोगों पे ही ये जनरल विल अप्लाई नहीं होता है, ये गवर्नमेंट पे भी होता है कि जो जनरल विल है, कम्युनिटी की विल है, उसको ध्यान में रखते हुए लॉ का क्रिएशन करे। अगर वो उसको इग्नोर करती है, वो जनरल विल को ध्यान में नहीं रखती है और उसके, उसको इग्नोर करते हुए कोई लॉ का निर्माण करती है, तो वहाँ पर क्या होगा, दे वुड बी डिसकार्डेड, तो उसके मानने का कोई अस-, मान मैटर ही नहीं आता है। इसलिए यहाँ पे ROUSSOU ने फेवर किया है पीपल सॉवरेनिटी। पीपल सॉवरेनिटी की क्यों फेवर किया है? क्योंकि वो लोगों की जनरल विल को अहमियत देते हैं, प्रेफरेंस देते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है last the modern age, nineteen century से ट्वेंटी सेंचुरी की मानी जाती है, जिसमें स्टैमलर हैं, जॉन रॉल्स हैं। स्टैमलर ने हाइब्रिड थ्योरी दी, यानी कि उन्होंने एनालिटिकल और नेचुरल थ्योरी को बीच में रख करके उन्होंने अपना लॉ दिया था। वहीं जॉन रॉल्स की अगर बात करें तो उन्होंने थ्योरी ऑफ जस्टिस दी है, न्याय का सिद्धांत जो है उन्हीं उनके द्वारा प्रतिपादित किया गया था। ये दोनों ही एक सेपरेट लेक्चर के लिए हम प्रिजर्व करते हैं, इन पे एक अलग लेक्चर बनना चाहिए John Rawls theory of justice पे। तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। Now natural law theory impact on our constitution, कि नेचुरल लॉ थ्योरी जो है उसका हमारे कॉन्स्टिट्यूशन पे क्या इम्पैक्ट पड़ा। तो in Indian law, specially in the Indian constitution, there has been a large impact of Article 19 and Article 21 has been wide and widely interpreted in the Indian scenario, especially by the Indian judiciary. Moreover, the fundamental rights conferred under the Indian Constitution have a large base in the natural law theory. अगर नेचुरल लॉ थ्योरी का इम्पैक्ट देखा जाए तो आर्टिकल 19 और 21 नेचुरल राइट्स को ही प्रोटेक्ट करते हैं। Since the age of Greek, all the thinkers of those theorists under natural law theory have influenced Indian law to a large extent. Not only fundamental rights but even uh, many more provisions under the Indian Constitution are influenced by the natural law theory. अगर कहा जाए तो ग्रीक के जितने भी थिंकर्स हुए उनका, उनकी जो थ्योरीज थी उनका इम्पैक्ट हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो है उसमें दिखाई दिया जाता है। मोस्ट ऑफ जो फंडामेंटल राइट, मतलब फंडामेंटल राइट ही नहीं और भी ऐसे काफ़ी प्रोविजंस हैं जिसमें जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नेचुरल लॉ थ्योरी का इम्पैक्ट शो होता है। यहाँ Maneka Gandhi versus Union of India के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा life and personal liberty article 21 came up for consideration and the Supreme Court held that the law established by the state should be just, fair and reasonable. कि स्टेट अगर किसी लॉ के थ्रू पर्सन को उसकी लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी से डिप्राइव कर रहा है तो वो लॉ कैसा होना चाहिए? जस्ट होना चाहिए, यानी कि न्याय संगत होना चाहिए, फेयर होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए एंड रीजनेबल और युक्ति युक्त होना चाहिए। आगे अगर देखें तो नेचुरल जस्टिस क्या कहता है? Right to a fair hearing and rule against biasness, जिसमें दो प्रिंसिपल हमारे आते हैं, ऑडी अल्टम पार्टिम के हियर द बोथ पार्टीज, दोनों पक्षकार को सुनो। A person must be given the opportunity to argue his case, कि किसी एक पर्सन को अपनी आर्ग्यूमेंट पेश करने की अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। सेकंड आपका कहता है नेमो जुडिस इन कॉजा सुआ, कि कोई व्यक्ति अपने खुद के ही केस में स्वयं न्यायाधीश नहीं हो सकता, यानी कि खुद जज नहीं हो सकता, यानी no one should be a जज इन हिज ओन केस। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आज भी नेचुरल जो लॉ थ्योरी है उन्हें नेचुरल जस्टिस की तरह फॉलो किया जा रहा है। सभी जो रूल्स थे NATURAL LAW SCHOOL के वो सारे फॉलो नहीं किए जा रहे हैं, बट उसका कुछ पार्ट्स है जो रीजनेबल था वो अडॉप्ट किया गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का lecture. Thanks for watching. Please like, share and subscribe and also press the bell icon for more videos. Take care, bye bye.